तो हो जाइए तैयार 18 फरवरी के लिए आपके लिए लाया हूं साइंस का बहुत ही very very important objective 100 question. तो इस वीडियो को, इस वीडियो का एक एक क्वेश्चन आपको मिस नहीं करना है, हर क्वेश्चन का आंसर आपको यहाँ पे देना है। और मैं आपको यहाँ पे 100 क्वेश्चन बताने वाला हूँ जो कि आपके एग्जाम में छपने की पूरी संभावनाएं हैं। तो सवाल को करते हैं स्टार्ट। इससे पहले अगर आप पहली बार चैनल पे आ रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और वीडियो पसंद आएगी तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं वन बाय वन सवाल करके। सबसे पहला सवाल आपके सामने हाजिर है, काल्पनिक प्रतिबिंब होता है, कैसा होता है काल्पनिक प्रतिबिंब? तो काल्पनिक प्रतिबिंब जो है सीधा होता है। ओके, अगला सवाल है, आवर्धन लेंस, अवतल लेंस का आवर्धन क्या होता है? एक्चुअली यहाँ पे छूटा हुआ भी बाई यू और you by भी जो यहाँ पे छूटा हुआ है, तो अवतल लेंस में जो आवर्धन का वैल्यू होता है भी बाई यू होता है। ओके, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर होगा। आगे देखिए सवाल बोलता है क्या, कौन सा पद विद्युत शक्ति को निरूपित नहीं करता है, यानी कि पावर का फॉर्मूला कौन नहीं है। तो देखिए पावर का फॉर्मूला, ये भी पावर का फॉर्मूला है, ये भी पावर का फॉर्मूला है और ये भी पावर का फॉर्मूला है, ठीक है ना, यानी कि बी जो है वो पावर का फॉर्मूला नहीं है। ओके, ऑप्शन क्या होगा, बी राइट आंसर होगा। आगे बढ़ते हैं, विद्युत हीटर की कुंडली का प्रतिरोध 550 ओम है और 220 वोल्ट के स्रोत से ले जाने वाली विद्युत धारा का मान निकालना है, यानी कि हमको आर का वैल्यू दे दिया है और V का वैल्यू दिया और हमको क्या निकालना है, विद्युत धारा का वैल्यू यानी कि I का निकालना है। और आपने फॉर्मूला पढ़ा ना, V बराबर I R। अब I निकालना है तो क्या करेंगे, V बटे आर। तो V का वैल्यू कितना है 220 और आर का वैल्यू कितना है 550। काटा पीटी करो यहाँ पे, ग्यारह दूना बाईस, ग्यारह पचे पचपन, दो बटे पाँच, दो बटे पाँच को जब आप हल करोगे तो 0.4 आएगा, लेकिन यहाँ पे ऑप्शन नहीं दिया हुआ, मेरे ख्याल से ये इसको आ, यहाँ पे टाइपिंग करने में मिस्टेक हुआ होगा। एक्चुअली ये बिहार बोर्ड के द्वारा दिया गया है, ओल्ड मॉडल पेपर है। तो हमारा आंसर क्या होगा, 0.4 एम्पियर। मैं अगर इसमें ए में कर दूं तो चलेगा, याद रखिएगा 0.4 एम्पियर इसका आंसर होगा। ओके, अंध धुंध तरह नहीं चलाना है, इसलिए देख दाख के बनाना है। आगे बढ़ते हैं, कौन जैव द्रव्यमान ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है? जैव द्रव्यमान, जीव द्रव्यमान ऊर्जा स्रोत का उदाहरण नहीं है, आ, यानी कि बायोमास एनर्जी। ओके, कौन नहीं है भाई? तो नाभिकीय ऊर्जा जो है वो बायोमास एनर्जी नहीं है, ऑप्शन सी। नेक्स्ट है, कौन अर्धचालक नहीं है? तो अर्धचालक है कौन कौन उसको पहले जान लेते हैं। सिलिकॉन अर्धचालक है, जर्मेनियम अर्धचालक है, पारा जो है अर्धचालक नहीं है, ऑप्शन हो जाएगा सी, बिल्कुल करेक्ट आंसर। आगे बढ़ते हैं, विद्युत तांबा का तंतु, विद्युत बल्ब का तंतु बना होता है, the filament of electric bulb is made up of, किसका बना होता है भाई? टंगस्टन का बना होता है ना, टंगस्टन का बना होता है विद्युत बल्ब का तंतु यानी कि फिलामेंट। मजा आ रहा है वीडियो को यार, क्लास करने मजा आ रहा कि नहीं आ रहा? बस आप लोग मुझे लाइक करके बताओ कि मजा आ रहा कि नहीं आ रहा। कमेंट भी करना और लाइक करके बटन, बटन को हिट करो, लाइक का बटन को हिट करो ताकि मुझे पता चले। और पहली बार आ रहे तो चैनल को सब्सक्राइब करना तो भूलना ही मत, बिकॉज कतई जहर वाला सवाल आपके लिए सामने हाजिर है।
सिल्वर क्लोराइड का कलर कैसा होता है? सिल्वर क्लोराइड का रंग कैसा होता है? What is the colour of silver chloride? तो सिल्वर क्लोराइड का कलर होता है श्वेत होता है, सादा होता है, सफेद होता है। बेकिंग पाउडर का आणविक सूत्र क्या है भाई साहब? ऑप्शन यहाँ पे गायब है फिलहाल, आपको पता है, तो ये आपके लिए होमवर्क मिले रहेगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। बेंजीन का सूत्र क्या है भाई? बेंजीन का सूत्र क्या है, यानी कि इसको बोलते हैं क्या, आ, बेंजीन इंग्लिश में बोलते हैं, हिंदी में बोलते हैं सी सिक्स एच सिक्स, इसका फॉर्मूला होता है बेंजीन का सी सिक्स एच सिक्स। आगे बोलता है शुद्ध सोना कितने कैरेट का होता है? जो शुद्ध सोना होता है ना, शुद्ध सोना जो एकदम प्योर एकदम गोल्ड है, ओके, वो कितना कैरेट का होगा? तो 24 कैरेट का। कितना कैरेट का सोना होता है? 24 कैरेट का प्योर गोल्ड होता है जी। आगे बढ़ते हैं, हीलियम गैस का रासायनिक आचरण तत्व है, कैसा तत्व है? हीलियम गैस का रासायनिक आचरण कैसा तत्व है? आपको एक क्वेश्चन मिस नहीं करना। अभी हर 20-20 सवाल में 20-20 सवाल होगा, फिर चेंज हो जाएगा, फिर बायो आएगा, अभी बायो के बाद फिर फिजिक्स आ जाएगा, फिर केमिस्ट्री। ओके, तो हीलियम गैस का रासायनिक आचरण कैसा होता है? हीलियम गैस अक्रिय गैस है, ओके, इनर्ट गैस बोलते हैं इसको, इनर्ट गैस है ना, या तो इनएक्टिव भी इसको बोलता है, निष्क्रिय गैस भी बोला जाता है, वर्ग अठारह में जो पाया जाता है। आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या कितनी है बाबू? आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या सात, सात आवर्त है। और वर्ग की अगर बात कर दी जाए या समूह की बात कर दी जाए तो कितना है? अठारह, अठारह वर्ग या समूह। ओके, आगे बोलते हैं जल के एक अणु में हाइड्रोजन एवं ऑक्सीजन के परमाणु का अनुपात कितना होता है? तो आपको टेंशन नहीं लेना है, जल का फॉर्मूला याद है आपको? बिल्कुल याद होगा, एच टू ओ, इसको बोलते हैं जल। तो हाइड्रोजन में कितना अणु है बताओ? हाइड्रोजन में दो अणु है और ऑक्सीजन में एक है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं टू रेशियो वन, यानी कि क्या हो जाएगा two one, option number B होगा बिल्कुल सही आंसर। ओके, आगे देखिए बायोलॉजी का सवाल शुरू हो गया। मैदानी परिस्थिति पारिस्थितिक तंत्र में तृतीय उपभोक्ता कौन है? तृतीय उपभोक्ता यहाँ पे कौन है? देखिए पौधा तो प्रोडक्ट प्रोड्यूसर है, उत्पादक है ना, पौधा के ग्रीन प्लांट को क्या बोलते हैं? प्रोड्यूसर बोलते हैं, उत्पादक बोलते हैं। चलिए अब देखिए पहला नंबर कौन आएगा? ग्रास होपर, यानी कि ग्रास ग्रीन होपर को मतलब हरे पौधे को ग्रास होपर खाएगा, ठीक है ना। अब ग्रास होपर को कौन खाएगा? मेढक खाएगा, और मेढक को कौन खाएगा? सांप खाएगा। तो भाई साहब तीसरा नंबर पे कौन आ गया? सर पे आ गया, है ना, स्नेक, ऑप्शन डी। आगे बोलता है कि कौन लैंगिक जनन द्वारा संचरित रोग नहीं है? देखिए रोग है, सॉरी, कौन लैंगिक जनन द्वारा संचरित संचारित रोग है, मतलब लैंगिक सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिस्केज डिजीज होगा, कौन सा रोग है? तो देखिए एड्स और गोनोरियो ये दोनों है, ठीक है ना, एड्स और गोनोरियो जो है लैंगिक संचरण द्वारा रोग होता है। आगे बढ़ते हैं, इनमें से किसके द्वारा अमीबा में भोजन का अंतर्ग्रहण होता है, अंतर्ग्रहण जिसको बोलते हैं, ठीक है ना। इंग्लिश देखें, इंजेक्शन इन अमीबा, देखिए क्या किसके द्वारा होता है? कूटपाद के द्वारा होता है, ऑप्शन ए।
आगे बढ़ते हैं, नर युग्मक एवं मादा युग्मक संलयन को क्या कहते हैं? नर युग्मक एवं मादा युग्मक संलयन को क्या कहते हैं जी? क्या कहते हैं उसको? निषेचन कहते हैं। क्या कहते हैं? निषेचन कहते हैं, फर्टिलाइजेशन कहते हैं। ओके, आगे देखिए सवाल है, डेंगू उत्पन्न करने वाले मच्छर किस तरह के जल में रहता है? सौ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बार बार मैं बता रहा हूँ, एक सवाल को मिस नहीं करना है। और अगर जो सवाल हटके है, जो आपको याद नहीं है, तो उसको नोट जरूर कर लेना। और भाई साहब फिर भी मैं बार बार बोलता हूँ, लाइक तो एकदम मस्ट बनता है इस वीडियो में। डेंगू उत्पन्न करने वाला मच्छर किस तरह के जल में उगता है? तो आपको पता है साफ जल में। ओके, और मैं इस वीडियो में लाइक का टारगेट तो मैं देना भूल गया, कम से कम 5000 लाइक तो पार कर दीजिए आप लोग, ताकि मेरा दिल जो है गार्डन गार्डन हो जाए। ये बीसवां सवाल है, मानव हृदय का औसतन परकुचन दाब कितना होता है? देखिए परकुचन और यहाँ पे लिख दिया डायस्टोलिक, ये गलत है। परकुचन को इंग्लिश में बोलते हैं सिस्टोलिक, ठीक है ना, सिस्टोलिक बोलते हैं। और डायस्टोलिक को बोलते हैं क्या? अनुशिथिलन बोलते हैं, अनुशिथिलन, यहाँ पे इसका इंग्लिश गलत है, ठीक है ना। इसको बोलते हैं डायस्टोलिक, ठीक है ना, डायस्टोल या डायस्टोलिक भी बोल सकते हैं। आपको पता है कि ब्लड प्रेशर का कितना होता है? 120/80 होता है। तो ये हो गया सिस्टोलिक, ये हो गया सिस्टोलिक, डिस्टोलिक, एसडी याद करो, एसडी। तो किसको बोलेंगे? परकुचन। अगर परकुचन के हिसाब से आंसर आप टिक आउट करोगे तो आंसर हमारा हो जाएगा ए, है ना। और अगर डिस्टोलिक के हिसाब से आंसर टिक करोगे तो क्या हो जाएगा? ऑप्शन तो यहाँ पे है ही नहीं, इनमें से कोई नहीं होगा फिर। तो फिर हमारा सवाल हिंदी में देखते हैं, परकुचन के हिसाब से आंसर ए हो जाएगा, और इंग्लिश में अगर देखते हैं तो इसका फिर आंसर 80 होगा। ओके, खैर आपको पता है। चलिए अब फिर हम रुख बदलते हैं, किस ओर जाते हैं, पहले फिर चलते हैं फिजिक्स की ओर। ओके, देखिए किसी बिंब का वास्तविक प्रतिबिंब, देखिए किसी बिंब का वास्तविक प्रतिबिंब समान आकार का प्राप्त करना है तो वस्तु को उत्तल लेंस के सामने कहां पर रखेंगे? ये सवाल एक बार और आया था, शायद मैं लगता है उसमें शायद मिस्टेक किया था बताने में आपको। देखिए किसी बिंब के वास्तविक प्रतिबिंब समान आकार का है तो वस्तु को उत्तल लेंस में कहाँ रखेंगे? वक्रता केंद्र पर रखेंगे। एक्चुअली देखो लेंस में जो दो फोकस होता है ना, फोकस जो एक फोकस यहाँ पे होता है, एक फोकस यहाँ पे होता है, इस दूसरा फोकस को ही वक्रता केंद्र बोला जाता है। जैसे दर्पण में क्या होता है, एक वक्रता फोकस होता है, यहाँ पे होता है वक्रता केंद्र, ये दोनों की लंबाई क्या होती है, बराबर होती है। तो यहाँ पे दर्पण में वक्रता केंद्र को सेकेंडरी फोकस लेंथ बोला जाता है। तो फिर हमारा आंसर ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे राइट आंसर होगा। Okay, option number B focus पर नहीं बल्कि वक्रता केंद्र पे होगा। ओके, आगे बढ़ते हैं। अच्छा कभी कभी सवाल वही रहता है लेकिन बोलता है द्वितीय फोकस पे, तो वक्रता केंद्र वहां पे नहीं रहेगा तो द्वितीय फोकस रहेगा, तो फिर द्वितीय फोकस पे टिक आउट करेंगे। ओके, आगे बोलते हैं अवतल दर्पण की फोकस दूरी 10 सेंटीमीटर तो उसकी त्रिज्या क्या होगा? तो आर बराबर, ये त्रिज्या बोला ना, उसकी वक्रता त्रिज्या क्या होगा, आर बराबर क्या फार्मूला होता है, 2f, है ना। अब बस फोकस दूरी 10 दिया हुआ है तो त्रिज्या इसका दुगना हो जाएगा, 10 दूना 20, ऑप्शन नंबर बी। विद्युत फ्यूज विद्युत धारा के किस प्रभाव पे कार्य करता है? विद्युत फ्यूज, विद्युत फ्यूज के बारे में बात करें तो उष्मीय प्रभाव पे, किस प्रभाव पे काम करता है? उष्मीय प्रभाव पे। ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए, बिल्कुल यहाँ पे आंसर ए जो बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। ओके, चलिए आगे बढ़ते हैं डियर। एक कुलम आवेश में प्रोटॉन से, एक कुलम आवेश कितने प्रोटॉनों से बनता है? अब देखिए एक कुलम आवेश में कितना इलेक्ट्रॉन होता है ये तो आपने पढ़ा है, अब यहाँ पे प्रोटॉन दे दिया तो इलेक्ट्रॉन याद रखिए, इलेक्ट्रॉन पे पावर माइनस होता है और प्रोटॉन पे पावर प्लस होता है, यानी कि प्रोटॉन पॉजिटिव होता है, इलेक्ट्रॉन नेगेटिव होता है। तो आपको पता है six point two five into ten to the power अट्ठारह और माइनस अठारह, ये जो प्लस अठारह जो देख रहे हैं ये है प्रोटॉन का, और ये जो माइनस देख रहे हैं ये है इलेक्ट्रॉन का। सवाल मेरे से प्रोटॉन पूछा जा रहा है, इसलिए option number C is the right answer. Okay, आगे है नाभिकीय ऊर्जा प्राप्त करने के लिए किसे क्या आवश्यक है? नाभिकीय ऊर्जा अगर प्राप्त करना है तो उसके लिए यूरेनियम बहुत ही जरूरी है। आपका मैं टाइम किल नहीं करूंगा, बस आप लोग भी लाइक करने में जरा भी देरी नहीं कीजिएगा। ओके, टंगस्टन निम्न से किस ताप पर पिघलता है? ऐसे तो यहाँ पे मतलब देखा जाए, मैंने देखा एनसीईआरटी में तो अड़तीस सौ कुछ दिखा रहा, लेकिन और सभी किताब में दिखा रहा तो लगभग जो है ना पैंतीस सौ डिग्री सेल्सियस इसका बिल्कुल सही आंसर मेरे को लग रहा, और बिल्कुल सही भी है, बहुत किताबों में मैंने देखा है, ठीक है ना। तो इसका आंसर पैंतीस तो बिल्कुल सही होगा। आप क्या कहते हैं नीचे कमेंट करेंगे, ठीक है ना। आगे बढ़ते हैं, जीवाश्म ईंधन की ऊर्जा का स्रोत वास्तविक स्रोत क्या है? जीवाश्म ईंधन का की ऊर्जा का वास्तविक स्रोत क्या है भाई? सूर्य, है ना, ऑप्शन सी। अब फिर मेरा केमिस्ट्री का सवाल शुरू हो जाता है, तो मजा आ रहा ना, केमिस्ट्री, बायो, फिजिक्स, है ना, चेंज हो रहा। देखिए ये कैल्शियम कार्बोनेट उष्मा हुआ, हीट हुआ, तो कैल्शियम अलग, कार्बन, कार्बन डाइऑक्साइड अलग, कैल्शियम ऑक्साइड अलग, कार्बन डाइऑक्साइड अलग। तो ये क्या हो रहा है? टूट रहा ना, ये वियोजन हो रहा है, ये डी डिसोलिएशन हो रहा, मतलब क्या बोलते हैं इसको, टूट रहा, तो इसको बोलेंगे वियोजन अभिक्रिया बोलेंगे। ओके, आगे यहाँ पे ऑक्सीजन गैस के एक अणु के दो परमाणु के बीच कितने आबंध होते हैं? देखिए ऑक्सीजन गैस के एक अणु के बीच, आ, एक अणु के दो परमाणु के बीच, यानी कि O2 है ना, दो परमाणु हो गया, ऑक्सीजन के एक अणु के दो परमाणु हैं, इसके बीच कितने बंध होते हैं? तो ऑक्सीजन में डबल बॉन्ड होते हैं जी, हाँ याद करेंगे ऑक्सीजन में डबल बॉन्ड होते हैं। ऑप्शन क्या हो जाएगा? बी राइट आंसर होगा। आगे देखिए क्षारीय घोल का पीएच वैल्यू क्या होता है? जो क्षार होता है, जो बेसिक होता है, उसका पीएच वैल्यू सात से ज्यादा होता है, और जो एसिड होता है वो उसका वैल्यू सात से कम होता है। आगे बढ़ते हैं, कौन सा अधातु कमरे के ताप पर द्रव अवस्था में रहता है? अधातु है और द्रव अवस्था में रहता है, वो कौन है? वो है ब्रोमीन। देखिए ऑप्शन नंबर ए है ना जी, ब्रोमीन है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है। और अगर आपसे अगर धातु के बारे में पूछ लिया जाएगा कि कौन सा धातु है जो द्रव अवस्था में पाया जाता है, तो बस कर दीजिएगा क्या, पारा, इसको मरकरी बोलते हैं। आगे देखिए एसिटिलीन के एक अणु में दो परमाणु के बीच कितने आबंधों की संख्या होती है? एसिटिलीन किससे बना है? एसिटिलीन किससे बना है? इससे ये बना है एथिलीन, ए, क्या बोलते हैं, एल्काइन, ये एल्काइन ग्रुप का है, एल्काइन, एसिटिलीन जो है एल्काइन ग्रुप का है। ओके, तो अगर आप अगर जानना चाहो कि एसिटिलीन है क्या, तो इसके लिए आपको तो खैर खोलना पड़ेगा। इथाइन पढ़ रहे हैं, इथाइन जान रहे हैं, आईयूपीएसी नाम है इथाइन, ओके। और इथाइन को ही एसिटिलीन बोला जाता है, और इथाइन जो एल्काइन ग्रुप का आता है, और आपको पता है एल्काइन में कार्बन कार्बन के बीच ट्रिपल बॉन्ड होता है ना जी, ट्रिपल बॉन्ड होता है, ओके। एल्केन में फर्स्ट एक बॉन्ड होता है, एल्कीन में सेकेंड बॉन्ड, दो बॉन्ड होता है, एल्काइन में थर्ड बॉन्ड होता है, ट्रिपल बॉन्ड होता है। देखिए कौन सा यौगिक जो है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है, एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन कौन है, तो याद कर लो बेंजीन सी सिक्स एच सिक्स है ना, ये जो है एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन है, बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन ए। नेक्स्ट पढ़ते हैं, लाल तप्त लोहा पर जल वाष्प प्रवाहित करने से कौन सा यौगिक बनता है, यानी कि जो लोहा है ना, इस पर अगर क्या करेंगे, ये पानी डाल देंगे, ये लोहा गर्म है और पानी डाल देंगे तो बन जाएगा F E three O four बनेगा, फेरस ऑक्साइड, आयरन ऑक्साइड बोल सकते हैं, आयरन ऑक्साइड बनेगा। लेकिन यहाँ पे ऑप्शन गलती लिखा हुआ है, F E two, F E three O four होगा, ठीक है ना, यहाँ पे F E two O three नहीं बल्कि F E three O four होगा, ओके। तो हमारा आंसर यहाँ पे मिस्टेक है, तो याद रखेंगे जब लोहा, गर्म लोहा है ना, हीट पूरा लोहा है, उस पर पानी डाल देंगे तो जो गैस निकलेगा, जो वाष्प होगा, क्या होगा, फेरस ऑक्साइड होगा, ओके, याद करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। फूल में नर प्रजनन अंग कौन है? आ गया बायोलॉजी भाई साहब। फूल में नर प्रजनन अंग कौन है? पुंकेसर। फटाफट करते हैं। अंडाणु निषेचित होता है, कहाँ होता है भाई? अंडाणु निषेचित कहाँ होता है? फैलोपियन ट्यूब में होता है, फैलोपियन नालिका में होता है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट सवाल है, कौन एक उभयलिंगी जंतु है? उभयलिंगी बायोसेक्स बाइसेक्सुअल एनिमल कौन है? उभयलिंगी जंतु कौन है भाई? केचुआ। केचुआ जो है उभयलिंगी जंतु है। अगला सवाल आपके सामने है कि कौन एक भूमिगत जल का उदाहरण है? भूमिगत, which of the, which one of the following is an example of underground water? Underground water कौन है? कुआं, है ना जी, कुआं जो है अंडरग्राउंड वाटर का एग्जाम्पल है। भोजन का पचना किस प्रकार की अभिक्रिया है? आपने पढ़ा है बहुत अच्छे तरीके से कि भोजन का पचना जो है उपचयन अभिक्रिया है जी, उपचयन अभिक्रिया। चलिए बीसवां सवाल पढ़ते हैं, फिर आपका ट्रैफिक चेंज होगा। दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं? उसे कहते हैं सिनेप्स। मजेदार का सवाल आ रहा है कि नहीं आ रहा? आ रहा ना यार, तो तुम लोग भी अपना मजा दिखा दो यहाँ पे लाइक करके। आगे बढ़ते हैं, फिर से हम बढ़ते हैं आगे फिजिक्स की ओर। सवाल बोलता है क्या कि प्रकाश के परावर्तन के कितने नियम होते हैं यार? प्रकाश के परावर्तन के भी दो नियम होते हैं और अपवर्तन के भी दो नियम होते हैं। परावर्तन के भी दो नियम और अपवर्तन के भी दो नियम। आगे कौन सा पदार्थ लेंस के लिए प्रयुक्त नहीं किया जाता है? लेंस बनाने में जल की आवश्यकता पड़ती है, कांच की भी आवश्यकता पड़ती है, प्लास्टिक की भी आवश्यकता पड़ती है, लेकिन मिट्टी की कोई भी आवश्यकता नहीं है लेंस को बनाने में। ओके, आगे सवाल है, किसी चालक के छोरों के बीच विभवांतर अगर भी है, प्रतिरोध अगर आर है, धारा जो प्रवाहित हो रहा है उसको आई से डिनोट कर दिया जाए तो इसके बीच का क्या रिलेशन बनेगा? तो आपको पता है भी बराबर आई आर. क्या ये ऑप्शन में दिख रहा? नहीं दिख रहा भाई। तो मुझे आर बराबर देखना चाहिए, आर बराबर क्या हो जाएगा? भी बटे आई। क्या आर बराबर भी बटे आई बिल्कुल यहाँ पे मैच कर रहा है। अच्छा मैं अगर आई बराबर देखो तो आई बराबर भी बटे आर होता है, लेकिन यहाँ पे आई बराबर आर बटा भी दिया, गलत गलत है ना जी। देखो आर बराबर तो भी आर बराबर भी आई होता है, ये है आंसर हमारा सी, बिल्कुल राइट आंसर। ओके, आगे हमारे घरों में जो विद्युत आपूर्ति होता है, जो बिजली आता है 220 वोल्ट आता है और एसी करंट होता है जी, एसी करंट, अल्टरनेटिव करंट, जो हमारे घर में जो करंट आता है ना 220 वोल्ट का आता है, ओके, उसको बोलते हैं एसी करंट। ग्लोबल वार्मिंग के लिए उत्तरदायी गैस कौन है? यानी कि ग्लोबल वार्मिंग के लिए रिस्पॉन्सिबल गैस भाई, तो वो है कार्बन डाइऑक्साइड, ये जिम्मेदार गैस है। इसी के कारण ग्लोबल वार्मिंग की जो रेटिंग है बहुत ही हाई है और आज ये पूरे वर्ल्ड के लिए एक चैलेंज का विषय बन गया है। ओके, आगे बढ़ते हैं। किसी वस्तु का प्रतिबिंब आंख के जिस भाग में बनता है उस भाग को क्या कहते हैं? तो हमारे आंख में एक पार्ट है जिसका नाम है रेटिना, उसको हिंदी में बोलते हैं दृष्टि पटल, है ना जी, दृष्टि पटल कहते हैं। इस पर जो फोटो बनता है कैसा बनता है? वास्तविक बनता है प्लस उल्टा बनता है, लेकिन हम तो सीधा देखते हैं हमारे ब्रेन के कारण, ठीक है ना। चलिए, तो ये बहुत इंपॉर्टेंट हो गया। ओके, और यहाँ पे मैं आपको एक दो एग्जांपल और बता दूं। अच्छा, आयरिस पुतली जो है लाइट को कंट्रोल करता है, लाइट को पुतली कंट्रोल करता है, और आयरिस जो है पुतली को कंट्रोल करता है, आयरिस जो है पुतली को कंट्रोल करता है। कॉर्निया तो जान रहे हैं, ये तो आप है ना नेत्र दान करने में भी हेल्प करता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। किलोवाट, एक किलोवाट घंटा किसके बराबर होता है? तो आपने पढ़ा three point six into ten to power six joule, option number C right answer होगा। अब आगे हम केमिस्ट्री की ओर आ गए। देखिए ओ एच, मैंने बारह जब भी सवाल आया है ओ एच ये किसका क्रियाशील मूलक है, फंक्शनल ग्रुप किसका है? तो ओ एच जो है एल्कोहल का है भाई साहब, याद करना। कीटोन का क्या है, फटाफट बोलो मेरे साथ, कीटोन का क्या है? सी ओ है। एल्डिहाइड का याद आपको है सी एच ओ है, और एक है आपका क्या ईथर, इसको बोलते हैं ईथर का है, और एक सी डबल ओ एच है, ये कार्बोक्सिलिक अम्ल का है। शायद ये भी सवाल आपको देखने को मिलेगा यहाँ पे। ओके डियर, आगे सवाल पढ़ते हैं। सिलिका क्या है? देखिए अभी आपने पढ़ा सिलिका क्या है, हम्म उपधातु है, सिलिका, जर्मेनियम है ना, ये क्या है, उपधातु है। ऑप्शन क्या हो जाएगा, सी इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए आवर्त सारणी में आवर्तों की संख्या, ये सवाल रिपीट हो गया, खैर कोई बात नहीं। आवर्ती वही आवर्त सारणी में आवर्ती की संख्या मतलब आवर्तों की संख्या सेवन है। ओके, ऑप्शन ए। मैं आपको बता दूं bihar board ने 2016 में ये मॉडल पेपर लॉन्च किया था, जो मैं आपके सामने रिप्रेजेंट कर रहा हूं। बहुत ही मजेदार आने वाला है, है ना, अच्छा भी लग रहा है आपको। कौन सा लवण है, और आपका इनमें से कोई सवाल होगा नहीं मेरे ख्याल से जो आपने नहीं पढ़ा होगा। मे भी शायद अगर ऐसा कोई सवाल आपकी नज़रों से ओझल हो रही होगी तो उसको फटाक से आपने कलम निकालना है, कॉपी पे छाप लेना है, ओके, या तो स्क्रीनशॉट कर लेना है। कौन सा लवण है, तो K two S O four potassium sulphate, ये क्या है, एक लवण है जी। आगे बढ़ते हैं, नाइट्रोजन के एक अणु में दो परमाणु के बीच कितने आबंध होते हैं, ये भी सवाल मैंने आपको पढ़ाया है। नाइट्रोजन के एक अणु में दो परमाणु के बीच जो है नाइट्रोजन नाइट्रोजन के बीच ट्रिपल बॉन्ड होते हैं, मैंने बहुत बार बताया इसको, ट्रिपल बॉन्ड होते हैं। ओके, आगे सवाल है संगमरमर का सूत्र क्या होता है, ये भी इंपॉर्टेंट। संगमरमर, मार्बल भी देखिए बोलता है, अगर हिंदी में दे देगा मार्बल का सूत्र क्या होता है तो बंदा तो बहुत सारा एकदम ऑल बॉल हो जाएगी। मार्बल क्या होता है, मार्बल को ही संगमरमर बोलते हैं, पत्थर है ना उसी को बोलते हैं। तो ये कैल्शियम कार्बोनेट का सूत्र है भाई साहब, क्या है, कैल्शियम कार्बोनेट का। आगे इथाइल एल्कोहल का व्यापारिक उत्पादन किस रासायनिक क्रिया द्वारा किया जाता है? इथाइल एल्कोहल, ये शायद सवाल आपकी नज़रों से शायद गुजरी होगी तो ठीक है, नहीं तो फिर आप इसको नोट कर लेंगे, मेरे ख्याल से जहाँ तक लगता है, बिकॉज मैंने इस सवाल को बहुत कम ही आ, सेशन में देखा है। इथाइल एल्कोहल का व्यापारिक उत्पादन में जिस रासायनिक किस रासायनिक क्रिया का उपयोग किया जाता है, तो ये जो किण्वन, फर्मेंटेशन, किण्वन, ऑप्शन ए। ओके, अब आ गया फिर बायोलॉजी का। देखिए क्या बोलता है, किसे आप उपभोक्ता की श्रेणी में रखेंगे, कंज्यूमर की श्रेणी में किसे रखेंगे, किसे रखेंगे आप, कंज्यूमर की श्रेणी में किसे रखेगा भाई साहब? कंज्यूमर किसको बोलते हैं, जो खाता है, जो है, खाता है, कौन है भाई, जंगली जानवर हो गया, इंसान हो गया, ये सब उपभोक्ता श्रेणी में आएगा। मानव में डायलिसिस थैली कौन सी है? डायलिसिस किसमें क्या आता है, जब किडनी किसी का खराब हो जाता है, यानी कि नेफ्रॉन, ये है नेफ्रॉन की डायलिसिस थैली। नेफ्रॉन जो है एक डायलिसिस थैली है भाई। ओके, ऑप्शन क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। पुष्पी पौधे में लैंगिक जनन किसके द्वारा होता है, ये भी सवाल आपने पढ़ा है। पुष्पी पौधों में लैंगिक जनन जो होता है वो फूलों के द्वारा होता है, इसलिए मैं आपका टाइम वेस्ट नहीं करूंगा। I don't waste your time because time is precious, and आपके लिए तो खैर ऐसे भी टाइम कम बच रहा है, जितना भी पढ़ लो वो भी कम है यार, तो मैं क्यों टाइम वेस्ट करूंगा आप लोग का। आगे बढ़ते हैं। एक जैविक प्रक्रम, सॉरी ये प्रक्रम होगा, द्वारा अपराधित होने का, अरे यार ये कुछ और यहाँ पे लिख दिया, अपघटित यहाँ पर, ठीक है ना, देखिए कैसे कैसे सवाल दे दिया। अपघटित, एक जैविक प्रक्रम द्वारा अपघटित यानी कि कंपोस्ट होता ना, हाँ क्या होता है, बायोडिग्रेडेबल। देखिए यहाँ समझो, बायोडिग्रेडेबल मतलब जैविक के द्वारा, मतलब जैविक मतलब नेचुरली जो होता है अपघटन होता है, नेचुरली जो खत्म हो जाता है, तो सूखे घास पत्ते ये सब खत्म हो जाएगा, लेकिन पॉलीथीन बैग कभी खत्म नहीं होता है, प्लास्टिक एकदम गला गला के गला ही रहता है, रबर तो वैसे ही रहता है, कुछ भी नहीं चेंजेस नहीं आता है, मतलब गलेगा सड़ेगा नहीं। सिंपल समझो जो गल गल सल गल जाता है, सड़ जाता है, उसी को बोला जाता है बायोडिग्रेडेबल। ओके, आगे बढ़ते हैं, कवक में पोषण की कौन सी विधि है? कवक में, कवक जो है वो फंजी है जो वो मरे हुए चीजों को खाता है, यानी कि मृत जीवी है। क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, जीन शब्द का, जीन शब्द किसने प्रस्तुत किया था? चलिए गजब का सवाल है, मेंडल ने किया था, डार्विन, जॉनसन या लैमार्क? तो जीन शब्द जो है जॉनसन ने किया था 1909 में। चलिए जी अब बायोलॉजी खत्म, फिर से आते हैं फिजिक्स की ओर। ओके देखिए गोलीय दर्पण में फोकसांतर वक्रता त्रिज्या के बीच का क्या रिलेशन है? तो यार यहाँ पे तो <laughs> ऑप्शन ही हटा दिया गया है। चलो ये तो खैर होगा नहीं, ये भी नहीं होगा। आ, अच्छा यहाँ पे क्या करते हैं, आर बराबर यहाँ पे करते हैं क्या, एफ आर बराबर ए आर आर बराबर ना, आर बराबर एफ बाई टू, और यहाँ पे लिखते हैं एफ बराबर आर बाई टू। चलिए बोलिए क्या होगा, आर बराबर एफ बाई टू तो होगा नहीं, तो एफ बराबर आर बाई टू तो कंफर्म होगा, चूंकि फोकस दूरी जो होता है वक्रता त्रिज्या के आधा होता है, इसलिए मैंने ऑप्शन यहाँ पे बना दिया है। क्योंकि बटा लिखा होता तो मैं क्या लिखता फिर तो ये। चलिए आगे बढ़ते हैं, हालांकि आपको पता है, देखिए यहाँ पे ना क्या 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 कर दिया यार, ये बिहार यार गड़बड़ कर दिया। चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी माध्यम में अपवर्तनांक का मान क्या होता है? साइन आई बटे साइन आर. तो ऑप्शन कुछ और है, यहाँ पे कुछ और है। चलिए विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति कौन है? तो भाई एकदम गला मुर्दा उखाड़ के लाया हूँ 2016 का, समझ में आ रहा ना, गला मुर्दा उठा के आपके सामने प्रेजेंट किया, देखो कैसा है गला मुर्दा। तो आपके जैसा शकल मैच कर रहा, जो आपने पढ़ा है क्वेश्चन उसी के जैसा शकल मैच कर रहा ना। विद्युत धारा उत्पन्न करने की युक्ति को हम लोग क्या बोलते हैं, जनरेटर कहते हैं जी, जनित्र कहते हैं, जो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। डायनेमो किस प्रकार की धारा से प्राप्त होता है? डायनेमो से किस प्रकार की धारा प्राप्त होती है? तो आपको पता होगा एसी डायनेमो अलग होता है और डीसी डायनेमो भी होता है, यानी कि डायनेमो से एसी भी धारा निकलता है और डीसी दोनों धारा निकलता है। ओके याद रखेंगे, टेंशन नहीं लेना। विद्युत शक्ति का मात्रक क्या होता है? विद्युत शक्ति पावर, इलेक्ट्रिक पावर का मात्रक होता है, अच्छा यहाँ पे तो ऑप्शन ही गायब है, ऑप्शन गायब। कौन बताएगा? विद्युत शक्ति का मात्रक होता है वाट, वाट होता है, वाट। पावर का जो मात्रक होता है क्या होता है? वाट होता है। लेकिन ऑप्शन हो गया, घपलाबाजी हो गया ऑप्शन में ना। <laughs> चलिए आगे बढ़ते हैं। किसी चालक में प्रतिरोधकता का मात्रक क्या होता है? ओम मीटर, ओम प्रति मीटर किसमें होता है? ओम मीटर होता है, जिसको बोलते हैं आप ऐसे आ, ओम डैश मीटर। इसी को यहाँ पे मैंने ऑप्शन बी में कर दिया, ओम डैश मीटर, यहाँ पे हो जाएगा ओम बटे मीटर। तो हमारा आंसर क्या होगा? बी कर देते हैं, ओम मीटर। आगे, जब किसी चालक तार से विद्युत धारा प्रवाहित होती है तो जो गतिशील कण है, जो इलेक्ट्रॉन, जो विद्युत धारा फ्लो कर रहा, फ्लो कर रहा, विद्युत धारा जो बह रहा ना, किसके कारण बह रहा? इलेक्ट्रॉन के कारण, यानी इलेक्ट्रॉन ही है जो बह रहा, विद्युत धारा बढ़ा रहा मान। केमिस्ट्री के सवाल आपके सामने हाजिर है। चीनी का सूत्र बताइए भाई क्या होता है? सी बारह एच बाईस ओ ग्यारह, ये है चीनी का सूत्र। और ये जो है ग्लूकोज का सूत्र भाई, है ना, जो भी ग्लूकोज भी बहुत बार पूछा जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। सिल्वर आयोडाइड का रंग कैसा होता है? आपने अभी पहले पढ़ा सिल्वर क्लोराइड का रंग होता है कैसा? श्वेत होता है। और यहाँ पे सिल्वर आयोडाइड का जो कलर होता है वो होता है येलो। याद करेंगे सिल्वर आयोडाइड का कलर कैसा होता है? येलो होता है। Option number A right answer होगा। समझ में आ रहा ना? सिल्वर आयोडाइड है, सिल्वर क्लोराइड था तो व्हाइट था, सिल्वर आयोडाइड है तो क्या होगा? येलो हो जाएगा। इसीलिए आपको टेंशन लेने वाली बात नहीं है। ओके, तो खैर हमारा आंसर क्या हो गया? ऑप्शन हो गया, ऑप्शन नंबर ए हो गया, सिल्वर आयोडाइड। थोड़ा सा पीला कलर का होता है, ओके, थोड़ा सा हल्का सा क्या बोलते हैं, पीले पिलहुन टाइप का होता है। व्हाइट भी होता है लेकिन पूरा व्हाइट नहीं होता है, मतलब पीला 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 टाइप का होता है, तो इसको हम पीला बोलेंगे। ओके, किसी, किस धातु से चाकू, किस धातु के चाकू से काटा जा सकता है? चलो बताओ यार, मैंने बताया कि क्या इसका एन ए के एल आई, नकली, सोडियम, पोटेशियम, लिथियम, ये तीनों को चाकू से काटा जा सकता है। क्या है ऑप्शन में? सोडियम है। चलिए ऑप्शन ए, सोडियम को चाकू से काटा जाता है। ओके, आगे ग्लूकोज का सूत्र लो भाई, मेरा मुंह से निकला और आपके सामने हाजिर हो गया। ग्लूकोज का सूत्र क्या है? सी सिक्स एच बारह ओ सिक्स। ओके, आगे सवाल है ग्लोबल वार्मिंग के लिए कौन सा गैस है उत्तरदायी? ये सवाल फिर रिपीट हो गया। चलो एक दो सवाल तो सौ सवाल में एक दो सवाल रिपीट होना कोई बड़ी बात नहीं है, हालांकि एग्जाम में ऐसा नहीं होगा। <laughs> विद्युत बल्ब का तंतु किसके बना होता है? टंगस्टन का बना होता है, ऑप्शन नंबर सी। एंड ये देखो मैंने बोला ना सी डबल ओ एच, ये किसका है? कार्बोक्सिलिक अम्ल का है, इसलिए ये होगा ऑप्शन ए। एल्कोहलिक मतलब सी ओ एच होगा। कीटोन का मैंने बताया सी ओ होता है। ईथर, देखो ऊथर लिख दिया यार, उल्टा का पुल्टा टाइपिंग किया हुआ है। ओके चलिए फिलहाल मेरे को सवाल से मतलब है। मेंडल ने अपने प्रयोग में किस पौधे का चयन किया था? मटर के पौधे का, है ना। अभी मटर सस्ता भी मिल रहा है ठंडा के टाइम में। दो तंत्रिका कोशिका के मध्य खाली स्थान को क्या कहते हैं? जो तंत्रिका कोशिका है ना उसके बीच जो खाली स्थान है उसको सिनेप्स कहते हैं। भाई साहब कहाँ गया यहाँ पे दरार लिख दिया, सिनेप्स लिखा। देखो ये वाला ऑप्शन, हाँ हाँ ऑप्शन बी, इंग्लिश का देख लिया करो कभी कभी, हिंदी नहीं समझ तो इंग्लिश देख लिया करो। एक लिंगी पुष्प का उदाहरण कौन है? एक लिंगी पुष्प का उदाहरण हो जाएगा पपीता, और द्विलिंगी बोला जाएगा तो ये हो जाएगा, द्विलिंगी बोला जाएगा तो हो जाएगा उड़हुल, सरसों, गुलाब, इस टाइप का, ठीक है। एक लिंगी पुष्प कौन है? एक लिंगी पुष्प पपीता। चलिए आगे बढ़ते हैं। कीटों, कीटों के पंख और चमगादड़ के पंख क्या है? समजात अंग है। मनुष्य की सांस लेने और छोड़ने की क्रिया को क्या कहते हैं? इंपॉर्टेंट सवाल है ये, श्वासोच्छ्वास कहते हैं। क्या? सांस लिया, सांस छोड़ा, है ना।
तो ये क्या है? स्वच्छवास। आगे है गुणसूत्र कहाँ पाए जाते हैं? गुणसूत्र, हम्म, तो आप देखिए कोशिका में, उत्तक में, केंद्रक में, केंद्रक में, हाँ ऑप्शन नंबर सी। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, एक सेट और मेरे पास है। दाढ़ी बनाने के लिए प्रयुक्त दर्पण कौन है? दाढ़ी बनाने के लिए प्रयुक्त दर्पण है अवतल दर्पण है जी। ओके, मजा आ रहा? ये अब लास्ट हम लोग बढ़ रहे हैं, ये 20 सवाल होगा, वीडियो लास्ट होगा। स्पेक्ट्रम में किस रंग के किरण, किरण का विचलन अधिक होता है? विचलन, विचलन किसका ज्यादा होता है? बैंगनी रंग का विचलन ज्यादा होता है और लाल रंग का विचलन जो है कम होता है। याद करेंगे। विद्युत चुंबक बनाने के लिए किस पदार्थ का उपयोग करेंगे? किस पदार्थ के छड़ का उपयोग करते हैं? विद्युत चुंबक बनाने के लिए नर्म लोहा का प्रयोग किया जाता है। किसका? नर्म लोहा का, यानी कि बोल सकते हैं सॉफ्ट आयरन। आगे है, ये सवाल समझना बहुत जरूरी है। देखिए जो मैंने बोला चौथा नंबर, ये आर ओम प्रतिरोध वाले एन प्रतिरोध को समांतर का समांतर क्रम में जोड़ेंगे। तो मैं इसको बना के बताता हूँ। जैसे मान लेते हैं कि ये हमको निकालना, यहाँ पे बनाता, ठीक है ना, मुझे क्या निकालना, वन बटा आर पैरेलल निकालना है। तो कितना ओम है? आर ओम वाले जो है ना एन प्रतिरोध, मतलब एन तक है, पता नहीं कहाँ तक होगा। चलो one by R plus one by R plus one by R कहाँ तक होगा नहीं पता, तो एन तक होगा, एन पीस होगा, कहीं ना कहीं जाके एन बाई आर हो जाएगा। जैसे कि one two three four five six seven, कहीं ना कहीं एन बाई आर हो जाएगा। मतलब अगर इसको पूरा को मिला के देखा जाए तो वन बाई आर पी जो है एन बाई आर के बराबर आ जाएगा। इसको जब क्रॉस गुना करोगे, क्रॉस गुना करोगे तो आर पी पैरेलल हो जाएगा आर बटे एन। तो मेरे पास ऑप्शन तो दिया हो नहीं, लेकिन आप याद करो यहाँ पे ना ऑप्शन मिट गया है, तो आर बटे एन इसका राइट आंसर होगा। मैं यहाँ पे लिख देता हूँ ऑप्शन बी में आर बटे एन, एन बटे आर, क्या होगा? आर बटे क्रॉस गुना करेंगे ना, ये एन आर हो जाएगा, ये आर है ना, एन नीचे चला जाएगा। ऑप्शन नंबर बी आर बटे एन, याद कर लीजिएगा। आगे बोलता है लघु पथन के समय परिपथ में विद्युत धारा का मान क्या होता है? बहुत ही ज्यादा इंक्रीज हैवली, बहुत ही ज्यादा वैल्यू बढ़ जाता है विद्युत धारा का मान। नाभिकीय विखंडन को कंट्रोल करने के लिए किसका प्रयुक्त किया जाता है? नाभिकीय विखंडन को कंट्रोल करने के लिए किसका प्रयोग करते हैं? कैडमियम या बोरोन का छड़। तो खैर यहाँ पे कैडमियम दिया हुआ है। ओके, हमारी आकाश गंगा जो है उसकी आकृति कैसी है? जो मिल्की वे है ना, मिल्की वे, आकाश गंगा मतलब पूरा आसमान, उसका आ, शेप कैसा है? तो उसको बोलते हैं स्पायरल है। कैसा है? स्पायरल, सर्पिल है, सर्पिल, ऑप्शन डी। चलिए आगे है केमिस्ट्री के सवाल। अम्लराज में एच सी एल और एच एन ओ थ्री का अनुपात कितना होता है? तो अम्लराज का फॉर्मूला होता है three H C L plus H N O three, ये होता है अम्लराज का फॉर्मूला। तो हाइड्रोजन कितना हो गया? तीन हो गया, और H N O three one piece हो गया, तो थ्री अनुपात वन। किस, किसी उदासीन विलयन का पीएच मान क्या होता है? उदासीन, एकदम उदास, न्यूट्रल, ना तो किसी से एक्टिव करना है, किसी से कुछ नहीं मतलब है, और आजकल उदासीन कौन है भाई? <laughs> उदासीन विलयन का पीएच मान सात के बराबर होता है। देखिए सी ओ देख रहे ना, ये क्या है? सी ओ, मैंने बताया सी ओ, इसको ऐसे भी लिखा गया है, टेंशन वाले क्या, ये क्या है? कीटोन है। अच्छा कीटोन लिख दिया, देखो इंग्लिश में समझो, कीटोन है। एल्कोहल को फिर बताता हूँ, ओ एच होता है, आई ईथर क्या होता है? ओ होता है। एल्डिहाइड क्या होता है? सी एच ओ होता है। इतना बार तो मैं बताऊं, सुन सुन करके याद हो जाएगा। कौन कार्बनिक यौगिक से कौन क्या होता है, कार्बनिक यौगिक से कौन सा यौगिक एल्काइन है? बताओ भाई, एल्काइन किससे बना है, किसका एल्काइन? एसिटिलीन, क्योंकि एसिटिलीन एल्काइन से ही तो बना है ना। एसिटिलीन का ही आईयूपीएसी नाम है एल्काइन। क्या है? एल्काइन, एल्काइन का ही ग्रुप है एसिटिलीन, आईयूपीएसी नाम क्या है? एथाइन। चलिए, कैल्शियम का परमाणु संख्या पूछा जाता है बहुत बार, तो 20 होता है कैल्शियम का परमाणु संख्या। इथाइल एल्कोहल, हाँ एथेनॉल जिसको बोलते हैं, C two H five O H, option A बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। तो आधा घंटा करीब टाइम हो गया। चलिए, इथीन के एक अणु में कार्बन के दो परमाणु के बीच आबंध की संख्या क्या होती है? अब देखिए इथीन, इथीन किसका है भाई? इथीन जो है एल्कीन समूह का है, एल्कीन, और एल्कीन में कार्बन कार्बन के बीच डबल बॉन्ड होता है। ओके, तो सवाल देख रहे कैसे घुमा, एल्कीन नहीं पूछ के एथीन पूछ रहा आपसे, तो समझना है कि एल्कीन किस ग्रुप का है, एल्कीन ग्रुप का है, उसी से बना है एथीन, प्रोपीन, ब्यूटीन। ओके, अब बायोलॉजी आ गया। पौधे में श्वसन क्रिया के अंतर्गत एडीपी जो टूटता है तो कितना ऊर्जा मुक्त होता है? मैंने बताया था तीस पॉइंट फाइव के जी मोल, है ना, मोल यहाँ पे, हाँ माल यहाँ पे लिख दिया, मोल होगा यार, उल्टा लिख दिया यहाँ पे, ओके मोल होगा, मोल। चलिए ऑप्शन ए। ओके, आगे सवाल है, प्राकृतिक में ऑक्सीजन का संतुलन कैसे बना रहता है? जो नेचुरल है, जो हमारा, अम, क्या बोलते हैं, जो हमारा एटमॉस्फेयर है, जो वायुमंडल है, आ, तो उसमें जो ऑक्सीजन का संतुलन कैसे बना रहता है? प्रकाश संश्लेषण से, क्योंकि फोटोसिंथेसिस होता है तो हम कार्बन डाइऑक्साइड गैस छोड़ते हैं, वो लेता है, फिर वो हमको देता है, तो ये इस तरह तो मतलब बैलेंस जो है बना होता है। मानव हृदय में कितने कोष्ठ होते हैं बताओ भाई? मानव हृदय में चार कोष्ठ होते हैं, इंपॉर्टेंट। और से फिर से सेवन वाला भी सवाल यहाँ पे, सिक्स वाला सवाल भी वही आ गया। चलिए, वृक्क की रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को क्या कहते हैं? क्या कहते हैं? नेफ्रॉन कहते हैं। और यही वृक्क के जगह पे, अगर यही वृक्क के जगह पे तंत्रिका कोशिका बोल देगा, तंत्रिका कोशिका की रचनात्मक और क्रियात्मक इकाई को क्या कहते हैं? तो क्या कहते हैं? न्यूरॉन कहते हैं, न्यूरॉन। हाँ ओके। मनुष्य के युग्मक में गुणसूत्रों की संख्या कितनी है? संख्या आपसे पूछी जा रही है, इसलिए ध्यान से संख्या पूछेगा तो छियालीस बोलेंगे, और बोलेगा कितने जोड़ी हैं तब तेईस करेंगे, क्योंकि तेईस जोड़ा छियालीस संख्या। ओके, इनमें से कौन प्रकाश संश्लेषी अंग है तो जिससे प्रकाश संश्लेषण करता है पेड़ पौधा, तो पत्ती से करता है ना, ऑप्शन है। मेरा सवाल यहाँ पे खत्म हो गया यार, मुझे तो बहुत मायूसी छा गया है, मतलब इतना जल्दी खत्म हो गया। चलो सौ सवाल मैंने आपके लिए करा दिया, तो कैसा लगा आपको सवाल, मज़ा आया पढ़ने में, मज़ा आया प्लीज़ यार। तो आपके लिए तो बस एक ही काम बनता है, लाइक करो वीडियो को। और हाँ मेरे प्यारे रसगुल्लो, जिन्होंने सब्सक्राइब नहीं कर रखा प्लीज़ वो सब्सक्राइब ज़रूर चैनल को करेंगे, उम्मीद है, और अपने दोस्तों को शेयर ज़रूर करेंगे। अगर आप मेरे से जुड़ना चाहते हो तो ये है अठहत्तर, सॉरी यार मैं अपना नंबर क्यों लिखूँ, बहत्तर पाँच सौ चालीस अठारह पाँच बासठ, ये है व्हाट्सएप का नंबर, इससे मुझे आप कांटेक्ट कर सकते हो। ऐसे डिस्क्रिप्शन में लिंक वगैरह, टेलीग्राम पे आप लोग जरूर जुड़िएगा, टेलीग्राम पे पीडीएफ वगैरह आपको मिलते रहता है, क्यूजेज वगैरह होते रहता है, टेलीग्राम ग्रुप में जरूर जुड़िए, वहाँ भी क्यूज वगैरह होता है डेली। ओके, तो ये आपके लिए एकदम क्या होता है, मंगनी वाला नॉलेज है। Okay, that's all, thank you everyone, मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, बाय।